अब 9th cell organally जो हम पढ़ेंगे वो हम पढ़ेंगे centrosome और उसके अंदर जो present होते हैं centrioles उनके बारे में हम पढ़ेंगे centrosome जो होता है ये एक cell organally होता है जिसके अंदर क्या होते हैं दो cylindrical structures होते हैं जिनको क्या कहते हैं उनको कहते हैं centrioles अब centrosome क्या होता है ये समझने के लिए एक typical spherical structure अगर हम ले इसको हम centrosome कहें तो centrosome के अंदर जो है दो cylindrical structure present होते हैं centrioles तो ये जो दो cylindrical structures है ये क्या है ये है centrioles अब centrioles जो है वो 90 degree angle मतलब perpendicular direction में रहते हैं centrosome के अंदर और ये surrounded किस से होते हैं surrounded होते हैं amorphous pericentriolar material से अब centrioles जो है centriole का structure किस तरीके का होता है उसको समझने के लिए जड़ाई इस typical structure को देखते हैं तो centrioles जो है उन में जो है cilia और flagella की तरह ही इसका centriole का भी structure होता है और उन में जो है यह peripheral fibrils produce होते हैं triplet की form में अब वहां पे क्या था cilia और flagella में वहां था peripheral microtubules थे पर यहां पे peripheral fibrils हैं जो की tubulin protein के बने होते हैं और यह जो है triplet हैं वहां पे doublet थे तो यह जो है triplet होते हैं peripheral fibrils जो की सेम 9 जो है 9 peripheral fibrils यहां पर present होते हैं यह आप देख सकते 1 2 3 4 5 6 7 8 9 तो 9 peripheral fibrils यहां पर present होते हैं और यह जो center part है आपके centriols का यह भी protein से मिलका बना होता है जिसको कहते हैं हब और यह जो peripheral fibrils थे tubulin protein के जो बने होए हैं यह 9 होते हैं सेम जैसे cilia flagella में 9 थे तो पर वो जो थे doublet थे यहां पे जो है triplet होते हैं और यह जो triplet है peripheral fibrils जो की 9 है नमबर में यह एक दूसरे के साथ linked होते हैं जैसा सेम जैसा आपके cilia और flagella में था तो यह भी वैसे ही linked होते हैं दूसरे के साथ अब cilia और flagella में क्या था center part में दो central microtubules और present थे पर यहां जो है center पे कुछ ऐसा peripheral fibrils या जो है टिम्यून प्रेजेंट नहीं होते हैं तो इस जो है structure को क्या system को क्या कहा जाता है structure को क्या कहा जाता है इस structure of arrangement को क्या कहा जाता है basically इसको कहा जाता है 9 plus 0 arrangement तो यह कोशन भी बहुत आता है कि 9 plus 0 arrangement किस में प्रेजेंट है वो प्रेजेंट है century all के अंदर और 9 plus 2 किसमें प्रेजेंट है 9 plus 2 सीलिया और फ्लेजिला में प्रेजेंट होता है जो center part है century all का जिसको हम कहते हैं यह connect होता है triplets के साथ triplet peripheral fibrils के साथ with the help of radial spoke same जैसे आपके सीलिया और फ्लेजिला में होता है वैसे यहां पर भी radial spoke present होता है जो इनको connect करके रखता है इनके center part से जिसको हम कहते हैं और यह जो है radial spoke हो गया और यह जो है यह इसके formation में सीलिया और फ्लेजिला के और centrioles जो है वो spindle fibers बनाने में भी help करता है spindle fibers जो है वो फिर spindle apparatus बनाता है जो की help करता है cell division में इन एनिमल सेल्स तो यह सारी चीज़ें ती सेंट्रियॉल में टिपिकल स्ट्रुक्चर सेंट्रियॉल का इस तरीके से होता है मैंने आपको समझा दिया है अब टैंथ और लास एलोगनली के बारे हम पढ़ेंगे जिसको कहते हैं nucleus nucleus जो है उसको किस ने discover किया था रॉबर्ट ब्राउन ने सबसे पहले discover किया था और जो nucleus होता है अगर interface nucleus है मतला जो nucleus divide नहीं कर रहा है नहीं कर रहा है उस time पे उसके अंदर क्या present होता है highly extended or elaborate nucleo protein present होते हैं जिसको क्या कहा जाता है जिसको कहा जाता है chromatin यह यह जो है यह chromatin उसमें प्रेजेंट होते हैं और जो है spherical body भी एक type की present होती है जिसको कहा जाता है नूकलियोलस या नूकलियो लाए इसको जो है नूकलियो लाए कहा जाता है और इसके अंदर जो matrix present होता है उसको nuclear matrix कहा जाता है नूकलियो जो है वो covered होता है nuclear membrane से या उसको nuclear envelope भी कह सकते हैं अब nuclear envelope या nuclear membrane और nucleus के जो inner membrane है इसके बीच में जो यह space बन जाता है इसको कहा जाता है peri nuclear space क्या कहा जाता है peri nuclear space अब peri nuclear space जो है वो क्या काम करता है वो काम करता है as a barrier peri nuclear space क्या काम करता है वो काम करता है as a barrier barrier किसके बीच में barrier between Cytoplasm and inside part of nucleus मतला nucleus के inside के part में और जो Cytoplasm है cell का क्योंकि nucleus तो अब भाई साब cell के अंदर ही तो present होगा यह nucleus है माल लीजिए अब new और यह Cytoplasm है बाहर जो तो इसके बीच में और नूप्रेयर के इनसाइड में जो चीज़े हैं उसके बीच में और साइटोप्लाजम के बीच में एक बैरियर की तरह काम करता है नूप्रेयर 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 पर जाके इंटरप्ट हो जाती है और वहां पर क्या बन जाते हैं कुछ पोर्स टाइप के बन जाते हैं जिनको कहा जाता है न्यूक्लियर पोर इनको कहा जाता है न्यूक्लियर पोर न्यूक्लियर पोर कहा जाता है और न्यूक्लियर पोर के थ्रू क्या होता है एक्टिव एक रेटिकुलम के साथ भी जो है close association में होता है न्यूक्लियस तो RNA प्रोटीन जो बनता है वो जो है उसका एक्टिवली एक्सचेंज होता है साइटो प्लाजम और आपके न्यूक्लियस के बीच में तो साइटो प्लाजम में जैसे वहां पर आगर जो है आपका एंडोप्लाजमिक रेटिकुलम में प्रोटीन बना RER के थ्रू ग्रफ एंडोप्लाजमिक रेटिकुलम ने प्रोटीन बनाया तो वो प्रोटीन जो है साइटो प्लाजम से न्यूक्लियर पोर के थ्रू न्यूक्लियस के अंदर एंटर कर जाता है और वाइस वर्षा यहां से भी material बाहर cytoplasm में जाता है किसके थू जाता है nuclear pore के थू जाता है अब nucleus की बात करें तो कई cells में जो है nucleus एक nucleus भी present हो सकता है और कई पर multiple nucleus भी present हो सकते हैं अब कुछ ऐसे cells होते हैं जिनके अंदर nucleus ही present नहीं होता है और उन में से एक्जामपल क्या है वो एक्जामपल है RBC of mammals mammals के RBC मतलब red blood cells या erythrocyte kelo जो है RBC जो होते हैं mammals के उन में nucleus present नहीं होता है और sieve tube cells में sieve tube cells जो होते हैं vascular plants के vascular plants कौन कौन से होते हैं वो होते हैं आपके जिम्नोसपर्म एंजियोसपर्म जो है वो vascular plant होते हैं तो उनके अंदर sieve tube cells जो होती है उन में भी nucleus नहीं होता है RBC एक interesting case है RBC जो red blood cells है mammals के उनके अंदर nucleus इसलिए नहीं होता है क्योंकि RBC जो होती है mammals की उनको जो है oxygen जो है जादा amount में store करके रखनी पड़ती है store करके oxygen जादा amount में रखनी पड़ती है तो उनके पास जो है space जादा नहीं बसता है RBC के अंदर तो इसलिए उसमें ये modification है कि उसके अंदर जो है nucleus present नहीं होता है तो यह reason होता है कि इन cells में जो है nucleus present नहीं होता है यह बहुत important है यह point क्योंकि इसके ओपर बहुत question पूछे जाते कि कौन से cells के अंदर जो है आपके nucleus present नहीं होता है तो उसका अंसर होगा RBC और sieve tube cells of vascular plants अब next point nucleus का discuss करें तो nucleus के अंदर यह जो matrix present होता है इसको क्या कहते है nuclear matrix कहते है nuclear matrix या nucleoplasm और nucleoplasm के अंदर क्या present है यह s parical body जो है यह present है जिसको कहते है nuclear lie nuclear lie के content जो है वो continuous होते है nuclear matrix या nucleoplasm से क्योंकि यह membrane bound नहीं होता है membrane bound ये नहीं होता है nucleolus ठीक है nucleolus जो है वो membrane bound नहीं होता है ये spherical structure और nucleolus जो है nucleolus जो है वो क्या होता है वो active site होता है ribosomal RNA synthesis का मतलब RNA synthesis ये करता है और जो भी cells जो है जो actively protein synthesis करते है उनके अंदर nucleolus जो है वो one या one से जादा nucleolus उन cells के nucleus के अंदर present हो सकते है क्योंकि obvious सी बात है ये RNA synthesis कर रहे RNA जो है वो protein बनाएगा protein synthesis जिस cell को ज़्यादा चाहिए उसके nucleus के अंदर जो है जादा nucleolus होंगे more nucleolus होंगे अभी previously मैंने आपको पढ़ाया था कि nucleus के अंदर highly elongated fibers ये present होते है जिनको क्या कहा जाता है जिनको कहा जाता है chromatin chromatin जो होते है वो condensed fibers होते है condensed fibers होते है जिनके अंदर क्या present होता है DNA present होता है nucleus के अंदर chromatin present होता है और chromatin के अंदर क्या present होता है DNA, DNA जैसा आपको पता है कि genetic material होता है DNA जो है double helical structure होता है और काफी elongated structure होता है तो ये जो है एक condensed form में रहता है जिस condensed form को क्या कहते हैं ये जो है condensed form में रहता है और इस condensed form को क्या कहते हैं chromatin chromatin के अंदर क्या होता है, histone protein present होता है जो की क्या होता है, basic होता है nature में और DNA क्या होता है, वो acidic होता है nature में तो ये जो है एक दूसरे की तरफ DNA और histone protein जो है वो एक दूसरे की तरफ attract होते है DNA जो है double helical structure होता है तो इस तरीके से कुछ जो है histone protein के उपर ऐसे arrange होता है और बिल्कुल condensed form में बन जाता है और इस total structure को क्या कहते है chromatin कहा जाता है अब chromatin जो है वो एक थोड़ा low condensed structure होता है जिसके अंदर DNA present होता है अब chromatin जो है highly condensed structure बन जाता है जिसको क्या कहते है chromosomes और ये कब बनता है chromosome जब nucleus जो है वो divide करना चाता है मतलब cell divide करना चाता है तो chromosomes जो है cell division के time पे बन जाते है जो की highly condensed form होता है किसका DNA का तो अब ये जो chromosome है ये chromosome भी जो है चार तरीके के होते है four types के जो है chromosome होते है cell के अंदर अब ये कौन-कौन से चार टाइप के होते है वो हम पढ़ेंगे अब chromosome का typical structure जो होता है वो कुछ इस तरीके का होता है जिसमें center में ये circular shape एक structure present होता है जिसको कहते है centromere और उसमें ये दो flying ये जो है दो disc shape structure present होते है kynotocores अब ये centromere की position के हिसाब से जो है chromosomes जो है वो चार टाइप के होते हैं पहरा टाइप होता है metacentric दूसरा होता है sub metacentric तीसरा होता है acrocentric और चौता होता है telocentric metacentric chromosome में क्या होता है centromere present होता है और kynotocore present होते हैं जो आपके इसमें जो है centromere वो बिल्कुल center पर present होता है और kynotocores जो present होते हैं वो equal length के होते हैं दोनो ही side पे अब sub metacentric में क्या होता है जो centromere है वो जैसे कि metacentric में center पर centromere present था तो equal length के kinotocores इसमें metacentric में थे पर सब मेटा सेंट्रिक में क्या होता है कारेटो कोर जो है मिडल से थोड़ा सा उपर की तरफ चले जाता है या नीचे की तरफ चले जाता है जिसकी वज़ा से जो है इक्वल कारेटो कोर नहीं रह जाते हैं एक जो है थोड़ा शौट आम बन जाता है और एक जो है थोड़ा जादा पेरिफरी पे थोड़ा और जादा पेरिफरी पे पहुँच जाता है और जो है एक्स्ट्रीमली शॉट जो है आपका एक आम बन जाता है और दूसरा आम जो है वो एक्स्ट्रीमली लॉंग बन जाता है एक्रोसेंट्रिक के केस में टीलोसेंट्रिक में क्या होता है कि बिल्कुल टर्मिनल पे ही एक कोने पे ही सेंट्रोमियर पहुच जाता है और इसमें तो जो है ये बहुत ही जादा शौट होता है जो एक वो आम आपका होता है और दूसरा आम बहुत ही जादा लंबा होता है क्योंकि ये बिल्कुल ही जो है एक्स्ट्रीम टर्मिनल पे पहु क्रोमोजोम इसलिए यह कहा जाता है तो मैंने आपको जो है चारो टाइप के जो क्रोमोजोम से वो पढ़ा दिये हैं इसी के साथ जो है हमने पूरा चैप्टर जो है आपका सैल दा यूनिट ऑफ लाइप वो पूरा डिसकस कर लिया है आई होप आपको सारी चीज़े समझ में आई होंगी अगर आपको कुछ भी डाउट है तो आप मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं